और आज जैसा कि आपको विदिद है कि आज का यह कारिकरम शिव संकल को सहित पैसर और प्रकर सांस्कतिक संस्ता के दारा आएजित है इस कारिकरम के प्रफम चरने में हम कहीं कुछ नहीं कापता करती के रचयिता स्री दुर्गेश राजगुप्त की ये काप्ड करती का भी मोचन करेंगे उन्हें सम्मानित करेंगे और इसी क्रम में आज हम विशो सुप से स्रीनित्य गोफाल कटारे जी जो संस्क्रप भासी कभी हैं और गीत और संगीत के बड़े ही विद्वान और सास्त्री हैं हम उनका स्वागत करेंगे तो आईए मैं कहीं कुछ नहीं काप्ता के रजेईता स्री दुर्गेश कुमार गुप्त जी से भी निवेदन कर रहा हूँ कि ये मंच पर आकर आसीन हो आदयनिक दुर्गेश राज गुप्त जी और आप लोगों से निवेदन कर रहा हूँ कि आप तारी वजाकर आदयनिक गुप्त जी का शागत करें और इसी क्रम में जिनका आज अभिमन्दन कर हम क्रतार्थ होंगे बेश्तास्त्री पंडेट नित्य गुप्त जी कटारे साथ हमारे वीचु फस्चित है वे बरिश्ट अचनाकार है उनसे यानि वेदन करूँगा कि वेभी मंच कराकर इस मंच को गरिमा प्रदान करें आदयनिक कटारेगी पोबंदों अब जैसा कि हमें विदित है या हमारी परंपरा है कि हम किसी भी अच्छे कारिक की सुरुवात किसी अच्छी परंपरा के साथ और इस्वर के चलणों में बंदना कर मा सरस्वति के चलणों में अभिवादन कर इस कारिकरम को हम सुरुवात करेंगे जैसा कि हमारी परंपरा है हमारी सांस्क्रितिक जो ध्रूर है उसके पतिनमन करते हुए मैं आज के कारिक्रम के विशेश रूप से मुक्यती थी आदरनी बिहार साथ और जैसा कि राही साथ के भी आने कहम थ्वासा इंतिजार कर रहे थे परन्तु आज के कारिक्रम के अध्यक्ष्टा के लिए एक और शक्ष जो विशेश तोर से इस कारिक्रम में बहुत दूर से हमारे बीच आमंतेच हुए हैं तो मैं उनसे निवेदन कर रहा हूँ आदर्निक कमलेश जी सुरीवन्सी से कि भे मंच फरासीन हो आदर्निक कमलेश सुरीवन्सी और बंधों प्रखार साहितिक और सांस्कृतिक संस्था के अध्यक्ष महदय भाई प्रवेंट दुबेजी मंच पर उपस्तित हैं सिर्शंकल्प साहित्य पईशत के प्रमोक आदर्निक गिरी महांजी गुरू हमारे बिच उपस्तित हैं तो बंधों मैं आप सभी की सहमती से आज के इस कारिक्रम की अध्यक्षता का भार परम आदर्निक स्री कमलेश जी सुरीवन्सी से निवेदन करता हूँ कि वे आज के इस कारिक्रम की अध्यक्षता करें आदर्निक स्री कमलेश जी सुरीवन्सी और मुक्यतिति के रूप में आदर्निक बेहार साथ हमारे बिच उपस्तित हैं तो अब इस मंची परमपरा की बात हम इस कारिक्रम का स्री गनेश करें और आज के कारिक्रम के मुक्यतितिति आदर कि एिए यहां कि अग्विती के च्रणू में बुष्पहार, कर हमने उस सुख़त परंपरा का निर्माह किया, कि हमारे वेश साफ्तिलोंười्ति परंपरा में ना सरस्वति के च्रणूना में बुष्पहार अर०िक लुग आरुक। तोड़ ए तोड़ दे और पूरे आत्मीता के साथ निवदन करते हुए आईए हम स्वागत की उस परंपरा की और चले जिस के लिए हम बड़े बेचेन हैं आत्मी स्वागत करने के लिए तो मैं कारिकरम अद्यक्ष स्री कमलेज जी सूरिवनसी के स्वागत के लिए स्री सुधीर सिंग विष्ट को आमंत्रित कर रहा हूँ स्री सुधीर सिंग विष्ट जी तो यहां पर आए और प्रफर संस्ता की ओर से स्यू संकल्प साहित्य परिशक की ओर से बहाई श्रीक कमले शूरीवनसी जी का जो अध्यक्च मोहद है इस कारिकम के उनका पुस्पाहर से स्वागत करें और बंधों आदरनी विहार साहब का सिव संकल्प साहित परिशत की ओर से और हम सभी के ओर से स्वागत करने के लिए मैं स्रीव संकल्प साहित परिशत के प्रमुक स्रीगिरी वहन जी गुरु से निवेदन कर रहा हूँ कि वे स्री विहार साथ का पुस्पहार से स्वागत करें और आप लोगों से जोड़़ार खालियों का अगरह कर रहा हूँ इसी क्रम में बिसुस्त अतिक्षी के रूप में मद्धवजेश गिद्धित मंदल के श्री ठाकुर साहब हमारे बीचू फस्तित है तो पूरी आत्मीता के साथ मैं भाई प्रवीन दुवेजी से निवेदन कर रहा हूं कि वे हमारे ठाकुर साहब का पुस्पाहर से स्वागत करें आदेनी दुवे जी और बंदों हमारे बीच आज जिनकी काप्वेक्रती का बीमोचन होना है भाई दुर्गेश राजगुप्त जी मौजूद है उपस्तित है तो मैं उनके स्वागत के लिए भाई प्रवीप दुवे सचीव प्रखर से निवेदन कर रहा हूं कि वे यहां पर आए और कवीवर स्री दुर्गेश राज गुप्त का पुस्पाहर से स्वागत करें और मित्रों आज इस कारिक्रम को बड़ी ही इमानदारी से बड़े ही गवरों के साथ एक विसिष्ट विक्ती सम्मानित कर रहा है जिस कभी पर इस पूरे शहर को या यूं कहा इस पूरे प्रदेश को गर्भ है तो ऐसे हमारे अपने भाई नित्ट गोपाल कटारे जी के स्वागत के लिए मैं आमंत्र कर रहा हूं प्रकर सवस्ता के अध्यक्ष भाई दुवे जी को कि दुभे यहां पर आए और नित्ट गोफाल जी कातारे का पुस्पाहर से तो आज गिरिमोहन गुरुजी भी इस कारिक्रम में उपस्तित हैं, उनकी उपस्तिती प्रार्थनी होती है, तो उनके स्वागत के लिए मैं पाठक वंच के आवेनी परसाई जी से निवेदन करुआ ब्रजेव भाई से कि यहाँ पर आए और हमारे गिरिमोहन जी गुरु का पुसक्वाहर से स्वागत करें, और बंधों जिनके बहुत सारे प्रयास से या जिनके अथक योगदान से आज ये कारिक्रम सफल होने जा रहा है, भाई प्रभीन दुवे जो प्रखर के अध्यक्ष हैं, ये हमारे बीच मौदूद है, उनसे निवेदन करूँगा कि वे मं उनके स्वागत के लिए मैं अरबिंद स्वागर से निवेदन करता हूँ, कि इस प्रकर साहितिक सोंस्था भाई अरबिंद स्वागर करें, और बंधों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज इस सुयोग में स्रीमती बेहार भी उपस्तित हैं, तो मैं उनके स्वागत के लिए हमारी भावी जी मतब स्रीमती गुप्तों से निवेदन करूँगा, कि वे यहाँ पर आएं और स्रीमती बेहार का पुष्पाहार से स्वागत करें, हमारी भावी जी अहू भाग्य जो आप पधारे कोटी कोटी सम्मान, मुक्त कंट से आज तुम्हारा अभिनंदन स्रीमान, और धन्य हुए हम पाकरतुम को, हे स्रदेय सुजान, सरस्वती के पुत्रगणों, हे बसुंदरा की खान, रेवा की पावनिय धर्ती करती है प्रणाम, आपका अभ अभिनंदन करते हैं, हमारे सभी आगंतुक बंधों का, और हमारे सामने उपस्थित, उन सभी सुरताओं का, उन समस्त बुद्धी जिवियों का, जो इस शहर का प्रतिनिजित करने के लिए, इस पूरे जिले का प्रतिनिजित करने के लिए, यहाँ पर उपस्थित हुए है बहुत सारी संस्थाओं के बहुत सारी संस्थाओं के बहुत सारे लोग आज इस कारिक्रम में सुबा बढ़ा रहा है तो मैं सभी के प्रति आभार बेक्ट करता हूँ और मा सरस्वति की बंदना के लिए इस भाना के साथ कि तू सरस्वति की पूजा करता उम्मीदे फल की पूरी है परतनिक ध्यान से देख तेरे पूजन की ठाल अधुरी है वो कुष्ट हार घ्रत दीपों की देवी को बिलकुल चाह नहीं वो सर जुके है कितने चरणों में इ गर्वीले फूल अनादर के क्या देवी खुस होगी सुगंद ये तिरसकार की पातर के तेरी माला में गंदहीन गर्वीले फूल अनादर के क्या देवी खुस होगी सुगंद ये तिरसकार की पातर के और गुरुरू रूप सरस्वति के चरण छोड पासान चरण तू चूम रहा और गुरुही सरस्वति का रूफ सुनो उसका आधर ही पूजा है और अध्यान के सिवाना सरस्वति की पूजा का साधन दूजा है तो बंधों आज वे अध्यान मनन और चिंतन करने वाले लोग इस मंच के ओपर उपस्थित है और हम उनका ही सम्मान करने के लिए यहां ऒल्खम के लिए घार और उपस्थित हुया है तो मा स्वरस्वति की बंधना के लिए वह थिर्धीव द्युबैसानिक्यान कर्रहों कि वे यहां पर आये और माश्वति की बंधन और इस कारिकम का सुभारंब करें भैजॡ अधीन, सबसे पहले है कि चार पंक्थियों में, कि स्रजन हो साहित का संगीत के स्वर जंजनाएं वतन पर और अमन पर लिखें खुशी के गीत गाएं पहले से जादा मिलें खुशियां सभी को हर बरस नए प्रखर की ओर से देता रहूं शुब कामनाएं सरसती बनना है अध्रों के है नाम रिदर में चली अध्रों पहना हिदर में चली ममता मैं रूप नजर में है ममता मैं रूप नजर में है संगीत के हर स्वर में है तू संगीत के हर स्वर में है तू साहित्य के हर अक्छर में है ममता मैं रूप नजर में है तरी महमार नन करने की माता मुझ में सामर्थ नहीं जिस गीत पे तेरी कृपा नहो उस गीत का कोई अल्थ नहीं मैं तो तेरी कृपास रस माधु भरा तूटी वीना के स्वर में है तेरी कृपास रस माधु भरा तूटी वीना के स्वर में है माधवलवस्त्र तन परशाभित हे वीना दारी सरस्वती माधवलवस्त्र तन परशाभित हे वीना दारी सरस्वती तेरी कृपा बिना कोई सिद्ध नहीं जानी धानी तपसी अजती उसने ही नाम किया जग में तू जिसके मन मंदिर में है मं का मई रूप नजल में है हे हंस्वानी सरस्वती तुमें शिव ब्रह्मा दिन मन करते हैं तेरी ड dragging द्रेश्टी से रागों से कहीं दी पजले कहीं घन वर्च परीषर दि этव्य लु évidemment कहीं दीप जले, कहीं घनबर से, कहीं धनबर से, मैं तो यही जानूं मातु कृपा, मेरे भारत के घर घर में है मैं तो यही जानूं मातु कृपा, मेरे भारत के घर घर में है अधिरों पे है नाम, दर में चबी ममता मही रूप नजल में है ममता मही रूप नजल में है भाई पजीब भाई को बहुत सारी बढ़ाई, मा सरस्वती की इस बहुत अच्छी और उतकरश के बंदना के लिए और बंधो मा के संबंद में कहना चाहूँगा कि मा तो मा है जिस तरह भी चाहे उसे पुकार ले और मा के चरणों में है जन्नत, जिंदगी गुजार ले तो मा की हम माता के चरणों में प्रणाम करते हैं और आईए अब कारिक्रम के हम अगली कड़ी में बड़े और कारिक्रम में आगे चले हम तो इस तारिक्रम में मैंने जैसा कि आपको पहले बताया था कि प्रथम चरण के अंतरगत हम कहीं कुछ नहीं काथता जो काभ विक्रती है जिसके रचेईता स्री दुर्गेश राजगुप्त जी मंच पर उपस्तित है तो उनकी काभ विक्रती का हम बिमोचन करेंगे तो इस कि परंपरा के निर्वाह के लिए मैं मंच पर उपस्तित समस्त बंधों से निवेधन करूँगा कि बे कुछ समय के लिए मंच पर ख़ले हो ताकि इस रस्म को हम और जादे उतकरस्टता के साथ संपन्न कर सके मंध है कि आधनी बिहार साथ मुक्यतितिम हो दे आज इस कारिक कुछ नहीं कारता क्रती का को हम दे रहे हैं और मैं मंच पर आसिन अतितियों से रिवेधन करूगा कि वे मंच पर खुने अपना इस्तान करें इस क्रती कुछ नहीं कारता आप तक पहच रही है और जैसा कि साहित्ति के बारे में बंधों कहा गया है कि वेदना के सुर्थ जहां तक गूंजते हैं रागनी का बूद होता ही रहेगा और मौत मुत्री में नजब तक आ सकेगी जिंदगी पर सोथ होता ही रहेगा बहुत सारी सुपकामना भाई दुर्गेस्ट जी गुप्त क प्रति मैं सुपकामना एर्पित कर रहा हूं और वंदों इस काब्वेक्रती कि जो पहली क्रती है जिसका यह सीरुसक है इस काब्वेक्रती का कहीं कुछ नहीं काथता उस रचना का मैं पाट कर रहा हूं इसके बाद फिर हम इसकारिक्रम के अगले चलन में चलेंगे कि एक कुछ नहीं कापता, एक प्रस्वी अनेग देस, पहार, समुद्र, नदियां, एक भारत, अनेग प्रदेश, मद्द प्रदेश, राजिस्तान, कश्मीर, एक कश्मीर, अनेग हत्याएं, आदमी की, आर्टों की, बच्चों की, लेकिन آश चरे कहीं कुछ नहीं कापता कश्मिल से कन्या कुमारी तक सब खामोसी के साथ तमासाई बने, रेडियो को सुनते हैं, समाचार पत्रों में पढ़ते हैं, दूर दर्शन पर देखते हैं, और फिर भी अपने त्योहारों को, उत्साओं को धूमधाम से मनाते हैं, हसते हैं, गाते हैं, ओ मेरे देश के भारत बासियों को मानता बिहीन, संबेदन सुन्य समझ कर, उनके प्रकी घ्रा से भर जाए, ओ मेरे माली को, कश्मीर को, हिरो सिमा, नागा साकी बनने से रोको, अपने सरीर के एक हिस्से को गनने से रोको, इससे पहले की बहा की मिट्टी में परवाहों बिस्खोड हो, कि AGM सहाफ सरी सुकला जी हमारे बीक पधार चुके हैं, तो मैं उनसे निवेदन कर रहा हूं, कि वे मंच पर आएं, और पूरी गरिमा के साथ इस मंच को सुशलित करें, आधने चुके, आईए सब, ये हमारे लिए बहुत ही सुख़द इसम्रती है, कि आधने सुकला जी प अधिकरती का भीमोचन किया, अब मैं प्रखर सथा की अध्यक्ष आदरी प्रवीन भाहि से निवेदन like, जिए अज़नी संस्था के बारे में दो शब्ड कह कर कें विश्तार से प्रपाच गाने सब, जट आदानी प्रभीन तुगे आदारनी श्री द्वार साब आदारनी श्री कंड़े सुरु रंसी जी उपस्ते सभी सम्मानी स्वाइक्तकार मा हो गये और सभी सज्जनों माताओं बेलों प्रखर का गठन अभी हाली हुआ है 16 नॉंबर 1997 को और इसकी प्रेश्ट भूमी में क्या है कि ओल्ड इस गोल्ड जो आर्टेश्टा हमारा अफिसर्स क्लब का था आदानी बेहर साब की प्रेणा से हम लोग तो सब नौकरी कर रहे हैं काफी responsible post पर काम कर रहे हैं इतना समय नहीं हैं फिर भी उनने हम लोगों को प्रेणा दी और कहा कि कुछ ना कुछ हम को करना चाहिए काफी लोग हम सब को यह बात अच्छी लगी और हमने कैसे भी समय निकाल कर आफिसर्स क्लब में आदरनीय विहार साब आदरनीय शुकला जी के नेत्रत में हम लोगों ने एक आर्केष्टा का गठन किया उसका नाम दिया हमने ओल्डिस पोल्ड वो जो आर्केष्टा है हमने जगे जगे उसके माध्यम से प्रोग्राम दिये समाज कल्यान और रोगी कल्यान समिति को उस आर्केष्टा के माध्यम से और ढूले विसरे गीतों को सब्सक्राइब करें तो हम में साया आत्मिश्वास आया और ऐसा हम को लगा कि हम कुछ कर सकते हैं उसके उपरां अदेने बेहर साब यहां से चले गए और चूंकि इस एक्टिबिटी वह हमें लगातार जारी रखना था आप समझे धाई माय के अबदी में आज इस ये कारिकम हमारी संस्था कर रही है शुप्षंकल परिषट के साथ और मुझे बहुत खुशी है कि श्री गुप्त जी की काकाब्य संग्रे कहीं कुछ नहीं कापता का लोकारपान नहीं हमारी संस्था दीश है जाग्तेगोपाल जी पटारे जिनने हम लोग बहुत ही इसने देते हैं और बहुत ही जादा वो हमारे लिए आकरशा का और स्रद्धा का वो हैं तो उनका भी संभानिया हो रहा है यह हमारी संस्था के लिए वरभ की बात है और मैं आभारी हूँ आप सब का कि आप सब जाग्तार हमारी संस्था के लिए कहीं भी हमारा कारिक्रम रहा हो कैसी न कैसे हमारे लिए समय निकाला और हमारे प्रेवना स्रोत आपको भी बन रहे हैं और हमारा अत्पिस्वास बढ़ा रहे हैं इसके लिए आप साधुबात के पात रहें और इतना ही केकर में अपने प्रभीन दुवेजी के साथ उनकी इस प्रखर संस्ता के साथ इस शहर में प्रखर बहुत ही प्रखरता के साथ और बड़ी ही बलंदी के साथ आगे बड़ाई है यह गोरो की बात है तो आए अर्श्यू संकन साहित परिशप कि तप्रखर हमें के सहीध तप्रखर हमें और उनके सहीध से यह कारिकरम आए जित वा है तो उसके प्रमोक गिरी महांजी गुरु मंच पर आसील है उनसे मैं निविदन करूँगा कि वे प्रखर शब्द कहकर आज के इस कारिकरम में स्यूशंकल्प साहित परिशत की गतित ब लक्ष हमारे सम्मानी साइटकार सिरी सुदंग्सी जी मुकादेथी पादरे सिरी विहार साथ और सभी आगंतुक महनभाव बहने आज बड़े हर्श का विश्य है कि हमारे नगर में अभी देल बरसों से आये हुए बैतूल से स्थारंद होकर यहां पर इस नगर में आकर के जनों ने अपनी एक पैचान अपने काब के माध्यम से दी अपने नाटकों के माध्यम से दी भाई दुरुगेश गुटकराज उ प्रिथर के स्थाइक तत्वाधान में यहां सब नगर के साइटकारों की उर्से किया जा रहा है हमारी परिशत के विशे में मैं अधिक क्या कहूं आज से लगवक्त तीन बर स्पूर इसका सारा स्रे जाता है जो बड़े मौन सादक और अपने आपको छपा के रखने वाले सायक जिर्वासावन रिक्षत हमारे आदरनी सिरी अमतलाल जी मालवी जो बरतमान में इस संस्ता के अध्यर्च है उनकी विशेश पेड़ना से हम लोग हाउसिंग और इस्तित कालोनी में शेवासंद रम्दा मंदरम के प्रांगल में तीन-चार साथी भाई नित्यकोपाल क कि हमने बैठ करके एक ऐसा जणन लिया कि जैसा कि यजुर्वेद में मंत्र है शिव संकल्प मस्तू हमारे मनीशियों ने कल्पना की भावना की और चाहा की साड़े संसार में जो है और शुब कल्यार कारी भावना का प्रसार हो और सब का कल्यार हो तो उसी बात को मत देना रखते हुए कि साइट का काम भी हित्व साइटम साइट्यम साइटी भी जो है सबको हित्व को लेकर चलता है अपर हमने इसका नाम सिर्फ संकल्प साइट परतर रख करके कायकन सुरू किया और आपको जानकर बड़ी प्रसंता होगी कि मंत्री हमारी एक बिलेटिन निकलती है सेवासं संदेश नाम से जिसके की 25 मांक जल्दी ही आपके हातों में होगा इसका विमोचन होने जा रहा है और लगवक्त दो तीन पुस्तक है अभी हमारे नगर के बहुत बयुब्रत प्रसाइटकार आदरनी दद्दा जैद्युजी बसिश्टे यहां बिराजमान है उन पर मैंने मेरे द्वारा एक संद सिंगा चाली से लिखा गया उसका प्रकाशन हुआ और इसके अभी गतवर्सी एक बड़ा घुमदाम से कायकरम विमोचन का हुआ हमारे संस्ता क्या जो या दानी है मतलाल जी मालवी इनकी क्यति अभ्यक्ति जो गद्द और पद्द में है जिसकी बड़ी सरा आयनकी गई दूर दूर से इसके बारे में हमारे पास समिच्छाए आ रही हैं उनकी क्तिका विमोचन परसद के माध्यम से हुआ और इन तीन वरसों में लगवग 25-30 गोश्टियां और साथ साथ में हमारी संस्ता कुछ वित्वत जनों का साहितकारों का स जयके करें तो उसी कली अज यहां पर जासा घैंगे की हमारी तो भीभूतियां समाल आप सबके आ दिन से सहयोक से सबसेबला करक adaptation कुछ हमें से अच्छिमित अधरे लात फ quickly हाले how to get you हैं आप सब का अभी दन करते हुए मैं अपनी प्रदेश की और से इन साहित संस्थाओं को शुब करना जेते हैं कि वे बहुत उचाईयों पर जाए और अपने जिस अंकल्ब को लेकर वे संस्थाओं चली है उसे पूरा करें तो आएए अब हम अभिनंदन की और चने बंदन की और चने आज के इस प्रदूसित बातवरन में ये तैकर पाना बढ़ा मुस्किल होता है कि आखिर अभिनंदन या बंदन ये नमन किसका किया जाए तो बंदन उस संदर में कहा गया है कि जो कलम सरी के टूट गए पर जुके नहीं या दुनिय उनके आगे सीज जुकाती है और जो कलम किसी कीमत पर बेची गई नहीं बहतों मशाल की तरह उठाई जाती है तो ऐसी कलम जो मशाल की तरह उठाई जाती है आए हम उन रचनाकारों का आज अभिनंदन करके और इन आत्मिय च्छाओं को और जादे गरिमार गोरत रदान कर मैं थोड़ी सी जानकारी जो मुझे प्राक्त है मैं दे रहा हूँ तो आधरनी गुप्त जी के बारे में बंदों जिनकी काप्ड क्रती कहीं कुछ नहीं काप्ता का बिमोचन मौसर है हम उनके व्यक्तिव पूर क्रतिव के संदर में कुछ जानने का यत्न करें साहित्य जगत के चर्चित हस्ताचर स्री दुर्गेश राजगुत का जन्म 23 अपे सन 1960 को डबरा जिला गालियर मद्दो प्रगेश में हुआ भूही से आपने बीएस्सी पर एललवी की परिक्षा हुप्तिन की लेकन की और सतप रुधान रखते हुए आपने मुक्य रूप से कविता देंग एवन नातक लिखे आपका प्रथं का बिसंकलन आईना चटक गया उन्नीस तो बैसी में प्रकासित हुआ आपने कविता के साथ ही बिविन्य चर्चित प्रसिद्ध नातक भी लिखे जिनमें प्रम भयतक ने से पहले सो रुपे का चकर अधर में समय चक्र धर्म संकत प्यार किया नहीं जाता बिवहार का चकर तथा सोतेली नातक प्रमुख हैं जिनका विवन्य आकास बाणी केंद्र बद्दूरदर्शन से प्रसारन भी हुआ है वह ये नातक साहित्य जगत में अर्चित अत्यविक चर्चित बसंभानित हुए हैं जिनकर हिंदी साहित्य सहस्थान चम्ता बोगु सराय बिहार गारा आज को लगू कथारतन की मानत उपाजी से भी संभानित किया गया है शिरी गुप्त को अंकुर साहित्य तेवन कना परिशाथ जिला स्यूपूरी के सहस्थातक होने का भी गवरण प्रात्य है शाहित्य प्रसामाजिक छ अधिकारी के रूप में कारे रथ हैं हम सभी नर्वदा पुरवासी मान नर्वदा से स्री दुर्गेश राज गुप्त के उजबल दसार्थक जीवन की कामना करते हैं जीवेद सरदय सतम बहुत सारी सुपकामना है हम गुप्त जी को दे रहे हैं और आईए अब स्री गुप्त जी की जो अमर क्रती है जिसका हमने आज भी मोचन किया है उसकर हमें कुछ समिक्ठाय प्राप्त हु प्राप्त समिक्ठा को करें भाई अतल जी पद्मिश्री डाक्टर राम नारेंज उपाज है जो प्रिख्या ब्रेंगकार हैं उनके द्वारा ये समिक्ठा लेकिए वाचन करता हूं दिया भाई आपका पत्र एवं काब्य संद्रह कहीं कुछ नहीं कांपता एक सी बैठक में पढ़ गया आपकी कलम में अपनी बात कहने की अपूर्व जहमता है जब किसी समात का सुरी सुन पढ़ जाता है और छोटी मोटी बातों का उस पर कुछ भी असर नहीं पढ़ता त अब ऊसे ब्यंग की गहडी चुटकी काटकर ही जगाया जा सकता है। ब्यंग का का कारिष एक लहर उठाना है शमाच को जग्जोर कर खड़ा कर देना है। ब्यंग सद को सद केने और गलत का प्रिचिकार करने की सक्ति प्रदान करता है। ब्यंग ने आम आदमी की सोच को धारदार बनाया और एक मसाल बनकर प्रिपरीत परिस्थितियों में आगे बनने का मार्ग प्रशस्त किया। आपका ब्यंग चीजों को देखने और सही परिपेक्ष में समझने की दिश्थिति प्रदान करता है। मेरे साथ कदम मिलाकर किलने से क्यों डरते हूँ मेरी आवाज में अपनी आवाज मिलाने से मैं भी तुम्हारी तहे एक इंसान हूँ। यह इंसानियत के नाम एक संदे से एतनी ससक्त जीवन्त रतना के लिए मेरी हारदिक बधाई हस्ताप्षर राम नाराई उपाज लाई। इस क्रक्टी के उपर पाठक मंच की और से भाई राम महां जी परसाई अपनी समिठ्ज है मर पर परसूद्ट करें आए और इस क्रक्टी अब होसंगावाद में नया नहीं है। उन्हें डबरा ग्वालियर से अपनी साहितिक यातला प्यारम की और प्रदेश के अनेक नवरों में साहितिक पता का फिराते हुए बरतमान में होसंगावाद की सिभाव आ रहे हैं। वे हिंजी के प्रती तनमन दंचे समर्पित साहितिकार हैं। उनका लक्ष भारत में हिंजी को उसका उचित इस्थान जलाना है। जिसके लिए भी निरंतर संगरसरस हैं। देश के महावाई राष्टपती मौवदय से लेकर देश और प्रदेश के प्रवद्द साहितिक किसीयों और समाज सेवियों से उन्होंने पत्राचार और संपर किया। तथावी अपनी बात रखने में सफल भी रहे हैं। श्री गुप्त का प्रसम कविता संगरे 1982 में आजनत अडग्या प्रगाशित हुआ था जिसके थी शोले वर स्पच्चात कहीं कुछ नहीं कांपता पाड़कों के भी आ रहा है। कई किसा मिख्चा हमें प्राक्त हुई हैं लेकिन मैं समय को द्रस्टिकत रखते हुए आज बेहार साथ की आणयत इतितियों की व्यस्तता को द्रस्टिकत रखते हुए रहा हैं। ये तो निच्चित रूफ से आगर नहीं हैं, बधाई के पात रहें, तो हम दुर्गेस राजगुप्त का स्वागत करें। मैं बधाई दुर्गेस राजगुप्त जी के सम्मान में कहना चाहूंगा, कि शीशे में अपना चहरा जो देखाते बर गया, और इस जिन्दगी के बास्तों में कैसे मर गया, और जिन्दगी ऐसास की खुझू कहा गई, और तेरी रगु में जहर धुला कैसे बर गया, और ए स्यू संकल्व साहित परिसोप की ओर से, तो पुना एक बार हमारे आदेनी महानोहासन इवेदन करूँगा, जिए एक बार बातासिस मंच के उपर खड़े हों, ताकि हम इस रस्म को, इस अविननर वाली रस्म को पुरी कर सके, आदेनी राही साहथ, स्री काजीम रजा राही सहय कुल सच्यू वरकप उल्ला बिस्मित जाले भूपाल से हमारे बीच पढ़ार चुके हैं, उनकी उफस्तिती से हम करतार हुए हैं, तो आईए, अब मैं कारिक्रम के मुक्यतिती परमादर्णी परमसरद्धे स्री बिहार साफ से निवेदन करूँगा, कि वे रचनाकार क चुकर से निवेदन कर रहा हुए हमारे बेहार साफ को फुस्त प्रहार उप्लब्द्ध कराएं, ताकि वे भाई दुर्गेश राज गुप्त जी का फुस्त प्रहार से स्वागत कर सकें, और आदर्णी राही जी बेहार साफ से निवेदन करूँगा, कि वे श्रीफल बिल करें और सब्सक्राइब पैठाक मच की और से बाहस प्रभान करें ये बढ़ी हर्स और गौरों की बात है कि पाठक मंच जिसमें बहुत सारी काप दिक्रतियां और बहुत सारी पुस्तके आती रहती हैं तो हमारे ब्रजेश भाई ब्रजेश परसाई जो स्वेम भी लगू का फाकार है हमारे बीच उपस्तित है भाई ब्रजेश परसाई और बे पाठक मंच करते हैं, पाठक मंच को संचालित करते हैं, बे हमारे बीच हैं, बेजी दुर्गेज राज गुप्त का साइज स्रीफल प्रदान कर शागत कर रहा हैं, हम हमारे बीच आदर्णी बेहार साब उपस्तित हैं, उनके सामने में ये ध्रस्टता नहीं कर सकता, कि मैं अपने हाद से होने, तो मैं आदर्णी बेहार साब से नवेदन करूँगा, तो हमारे थोटे से पाठक मंच की ओर से, हमारे दुर्गेज राज गुप्त जी का समान करें क्या बात है, बेहार साब, जो बड़े वहिया मौजूद हो, तो छोटे वहिया की कोई आवशकता नहीं है, बिल्कु सही है वहिया, ब्रगेज भाई, आज सहभाई की हुए, और बेहार साब ने तो इतने ज्यादे हाथ आगे बाहा दिये हैं, कि हम, हमारे हाथ तो बहुत और निश्चत रूप सेम बेहार साब को बढ़ाई हो धन्यवाद देते हैं, मैं बीच में एक मिनिट आपका और लूँगा, हमारे याँ परंपरा है, हमारे हिंदु धर्म में, सी क्रस्ना अरपना मस्तू, हम क्रस्न को समर्पित करते हैं, आज बसंत पंचिमी है, और हमारे महान हंदी के योद्धा, मिराला की जैनती भी है, मैं इस आउसर पर उन्हीं रूप में, मिराला के रूप में, गुप्ती जी का सम्मान नहां कर रहा हूँ, मिराला को ये सब्धान जली पहुंचे, ये यही आशा भाई ब्रजेश परसाई जी ने एक महान और इस्मर्णी और अदूतिय साहित पेकार का इस्मरान कर इस कारिक्रम को और ज्यादे गरिमा और गोड़ो प्रदान कर दिया है, तो आईए अब हम हमारे अतिति चुकी ख़़े हुए हैं, तो हम आईए चने स्वागत की और दू अब हमारे बीच हैं, भै नित्य गोपाल जी कतारे, तो भै नित्य गोपाल जी कतारे का भी आज हम अभिननन कर करतार्त होंगे, तो आदर्नी बिहारत आफसे में निवेदन करूँगा, कि भै आदर्नी नित्य गोपाल जी कतारे को पुस्पहार अर्पित कर और प्रसुस्त यूगदान के लिए के लिए उसे चाहिख प्राविंगे लगभिंगी और राई साथ हूं न यिक थैए भाई अध्यक्ष महधे सूरीертв catching जी भी इस महायक्य में अपनी आहुती अर्फित करें बेहार साहब कटारे जी को साल पहना कर विसाल बना रहा है यह सुभागी की बात है और वह विसालता के नए माद गंडों को चैकरें बहुत बहुत बदाई धन्यवाद कटारे जी और जैसा कि में आपको बताए था कि अमान भाई नित्य गुफाल जी कटारे का हुआ है तो उनके संबंद में प्रकास दालने के लिए उनके जीवन के बारे में उनके रचनात्मा पक्ष के बारे में मैं गिरिमोंजी गुरू को अमतित कर रहा हूं कि नित्य गुफाल जी कटारे के विक्तित और क्रतित पर प् होती है कविता के माध्यम से वो सब कुछ क्या देता है थोड़े में कहूं तो गाड़ावारा के समीप उन्नीश सुत्रेपन में एक टेका पार नामक ग्राम में एक साधान परिवार में जन्में भाई नितिक उपाल कटारे बारान सी पहुंचने के बाद वहां से सरस्वती सं संगीत का डिपलोमा प्राप्त किया और संस्क्रत में साहित सास्त्री की उपादी प्राप्त की और उसके बाद नरंतल संगीत एवं साहित दौन में समान रूप से ऐसा बहुत कम होता है कि आप साहित और संगीत का रही मिल जाता है तो आप समझेए कि साहित में जान आ जात साहित्त में ऐसा बरतमार में ऐसा कोई कभी मेरे परिचे में नहीं है कि जो इतनी सरल और सहज भासा में संस्कत में जो रचनाय प्रस्तुत करता हो समार रूप से उनका संस्कत एवं हिंदी पर समार रूप से उनका दिकार है और उसी प्रकार से उर्दू में अभी उन्होंने बल्कि देखिए सबसे बड़ी बात तो संस्कत में आतुकांत रचनाएं लिखी जाती हमारे जितने बेद प्रहां हैं सब आतुकांत है किन्तु उन्होंने हिंदी के जो शैली काप शैली है उसे संस्कत में उतारने का प्रयास किया अभी आप हम चाहेंगे कि सब्सर्पर वो गोश्टी होगी उसे में अपने गीज सुनाएंगे ही उन्होंने यहाँ पर रे मन बसत हुसंदा बादे नरम्दा जी पर ऐसी सुंदर संस्कत में रचनाव तनी सरव रचनाई की है कि एक सामान हिंदी जानने वाला भी संस्कत रचनाव को समझ सकता है आलूप से संस्कत रसनाकार जिनका हम आज अबंदन किया जिनका हम सबकी ओर से आज उन्हें दिरगाई होने की कामना करते हैं उनके भविस उजल भविस की कामना करते हुए उनका अबंदन करते हैं बार बार उन्हें साधवात देते हैं कि इसी प्रकार से उनका सयोग मिलता रहेगा और हमार अब आईए हम चैने बंधों आज के इस पारिवारिक और आत्मी कारिक्रम में मुझे यह पंक्तिया याद आ रही है कि गुरु गोविन दोवु घड़े काके लागू पाए इस मंच पर जो भीभूतिया मौजूद है जो हमारे आगन तोक महानुवा मौजूद है मैं कहां से अपनी बाद सुरुआत करूँ और कहां समाप्त करूँ मैं तै नहीं कर पा रहा हूँ फिर भी मैं अपनी ओर से ही सुरुआत करता हूँ आज नर्वदापुर के गौरों को और ज़्यादे गरिमा प्रदान कर रहा है तो मैं आदरनी सुकला जी सनिवेदन करूँगा कि वे आज के इस कारिक्रम में हमें दो सब्द कहकर इस कारिक्रम को गरिमा प्रदान करें तो सुकला जी का स्वागत मैं इन पंक्तियों के साथ कर रहा हूँ इन अमर पंक्तियों के साथ कि सोसता हूँ सोचता हूँ आदमी जब जल रहा था आग से पत्थरों की आरती तुम किस तरह करते रहे और शाम होते ही उन्हें सबने भुला डाला यहाँ वे जो सूरज की तरह घरगर सुबह करते रहे वे जो सूरज की तरह घरगर सुबह करते रहे आदर्णी सुकला जी को पूरे संबान के साथ जिसके बारे में अपने विस्तर समिक्षायन सुन ली है उसके बारे में बहुत अधिक नहीं कहना चाहूंगा किन्तु नगर के लिए और हमारी संस्ताओं के लिए गरू की बात है कि ऐसे गंभीर संदेदन शीरी स्रजन करता हमारे भीज हैं ये औरों के लिए भी प्रेजना की बात होगी संस्ताओं निश्चे ही बढ़ाई की पात्र हैं कि सम्मान के पात्र को समय से समुचित सम्मान दे रही हैं मैं भी उसी में अपना स्वर में लाके कहना चाहूंगा अल्ला करे जोरे का लम और ज्यादा गुश्ठी इसके बाद है निश्चे ही आप कविताओं से अमन्ति अभी भूत होंगे सुनके बहर साब के पास अधिक वक्त नहीं इसलीए वक्त पुना लेते हुए मैं पुना अभी नंदन से सम्मानित हुए आदरनी श्रीक अटारे जी को मेरे पुराने में स्वाग परस्डियो था में 88 में उस वक्त हमाएं साथ थे निश्चे ही बहुत अच्छे साहतेकार बहुत अच्छी संगीत की समाजून के मन में है और इंदो विधाओं का संगम अपने आप में निश्चे ही बहुत अनूठी चीज पैदा करता है जो ध्वनी के संगात हैं शब्द संगातों से जब वो मिल जाते हैं तो निश्चे ही अपूर्वा अलोकिक जिसे स्रजन कहें वो होता है हमारे नगर में वे बहुत अच्छी साहितों सेवा कर रहे हैं श्री कातारे और श्री दुर्गेश जी को बार बार शच्छ से बलाई है आदर्णी आदर्णी कातारे जी को पाठक मंच की और से और भाई रगुल्यन भाई स्री शीठा जी भी माले अरपन कर रहे हैं धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद तो मैं चाहरा था कि इस कड़ी में जैसे मैंने शुरुवाद की थी आदर्णी ठाकुर साथ भी कुछ अपने विचार वेक्त करें लेकिन ठाकुर साथ के रहे हैं भाई बरिष्ट लोग जब मवजूद हैं तो मैं अपनी क्या बात रख सकता हूं मेरा समर्थान है आपके स आतर्णी बेहार साथ, राही जी, गुरू जी, शुकला जी और यहां पधारे समस्त मानभावों हर रशनाकार के लिए उसकी कृती का प्रकासन साहित जगत में निश्चिती एक महत्पूर्ण दिन होता है और जहां फिर बसंत बंचमी निराला जैनती जैसे दिन बेहार साथ जैसे ग्रति द्वारा उसका लोकारपड किया जाए तो उसका महत कुछ अधिक बह जाता है ये इस संक्रिलन के लोकारपड में जित्ती ही दिवस्था को दिवस्था संबंधी परेशानी आई सायद वो यहां के आई जुगों को निश्चिती इसमन्नी रहेंगी होशंगावाद के थ्यास में मैं संक्लन के संबंध में कुछ न कहते हुए यही कहूंगा कि यह मेड़ा इक पढ़ाव है करता के संबंध में जिसका मैंने भी प्रकासन करके आपके सामने लाया है निकट भविस में रेडियो नाटक संबंदी पुस्तक का भी प्रकासन होने जाएगा हिंदी के संदर मैं यहां में आज एक आप लोगों को आश्वाहन देना चाहता हूँ कि राश्टी और अंतराश्टी इस्तर पर हिंदी के संदर मेरा प्रयास नेरता जारी है और मैंने निर्णे लिया है कि त्रेमा से एक अन्रोग पत्रका का प्रकासन 16 प्रष्टी इस होशंगावाद से अप्रेल माह में किया जाएगा जिसमें हिंदी संबंदी गत्विदियों और मेरा प्रयास यह है कि हिंदी के नाम पर जित्ती संस्थाएं काम कर रही है उनके वरिष्ट मानवावाद को इस होशंगावाद सहर में एक मंच पर एकत्रित करने का प्रयास कर मैं यह देखना चाहता हूँ कि बास्तव में दूद कितना और पानी कितना है जिससे कि इस पर श्टो सके केवल धोल पीटने तक ही सेमे थे या बास्तव में कहीं सार तक प्रयास भी किये जा रहे है क्योंको मुझे नहीं लगता कि जो संस्थाएं आज सास की अंदान से कार कर रही है मेलाओं बैटके हम सायथ की सेवाएं कर रहे हैं या हिंदी के नाम पर अपनी रोटियां पका रहे हैं वो बास्तव में कुछ कर पा रहे हैं तो ये मेरा प्यास है और आप लोगों ने आज मुझे जो संबान दिया बास्तव में मैं अभी उस संबान लायक तो नहीं था लेकिन फिर भी एक भावना होती है विचार होता है उसका संबान करना मेरा फर्ज था अथा है मैं आप सब के प्रती आवारी हूँ और इस चर्म में कुछ जादा क्या कहूँ धन्यवाद पादनी गुप्त जी का अभियान उचाईयों तक पहुँचे हमारी सुपकामना है गुप्त जी के साथ और आईए अब एक और रचनाकार भाई निप्त गुपाल जी कटारे को मैं बिना किसी भूमिका के यहाँ परामंत्रित कर रहा हूँ और नीरत जी की मुझे पंक्तिया याद आ रही है मैं सोचता हूँ उनने साम्मान में यह पंक्तिया बड़ी सारथक रहेंगी उनके लेखन के लिए भी और उनके लिए भी तो नीरत जी की इस मरी पंक्तियों का मैं उलेख कर रहा हूँ कि वक्त ने जब भी अंधेरों से दोस्ती की है वक्त ने जब भी अंधेरों से दोस्ती की है जला के अपना ही घर हम ने रोशनी की है वो सबूत है मेरे घर में धुएं के ये धब्बे कभी यहाँ पे उजालों ने खुद कुसी की है पूरे सम्मान के साथ बहनित्य गुफाल जी कटारे बहनित्य गुफाल कटारे परमादर निये स्री बहार जी आदर निये राही जी और मंच पर उपस्थित समस्थ बिसिस्टाति थी गान एवं मित्रो मैं इस को इस अभिनंदन को सबसे पहले तो मैं आसीर बात के रूप में ले रहा हूँ और इसके लिए मैं कतरी तयार नहीं था पहले से और ये अचानक जैसा कि हमारे एक बड़े बुजुर्ग हमारे साथी हमित्र है उन्हेंने मुझे से पूछा कि इतनी जल्दी क्या थी तो बास्ता मैं मैं इसके लिए बिल्कुल तयार नहीं था अचानक ये आमनत्र पत्र में जब वो मुझे नाम दिखा तो इसके बाद मैं कुछ नहीं किया सका इसके लिए तो मैं समस्त हमारे साथी हों से में ये कहूंगा कि ये मैं इसे सर्फ आसिरवाद के रूप में ले रहा हूँ मैं कुछ सम्मान का ना तो फात्र हूँ और ना इसकी आवश्चकता है और इसके लिए आप समस्त जिल लोगों ने मैं तो उसे साजिस कहता हूँ की है तो मैं उन सब को दंड़वाद तो दूँगा ही और मैं उसे विल्कुल आसिरवाद के रूप में ले रहा हूँ यसे सम्मान का तई मैं अपना नहीं मान रहा हूँ धन्यवाद आप उसे किसी भी रूप में लें लेकिन हम तो उसे गोरवाद गरिमा के रूप में ही ले रहा है और आपको बढ़ाई दे रहे हैं कि आपका बारबार सम्वान होता रहे ताकि आपके सम्वान से हम भी गोरवान भी थोते रहे हैं भई कटारे जी तो आएए अब इस कारिकरम के उस महत्पूर्ण बिंदों की ओर हम चले जिनके सोभाग्य से आज हम निश्चित रूप से करत आर्थ और सोफाग्य साली हुए हैं बंधों जैसा कि मैंने आपको बताया था बेहार साथ के बारे में कि बेहार साहब को जहां तक हमने जिया है देखा है या भोगा है तो ये बड़े ही दंब के साथ बड़े ही गवरों के साथ ये कहा जा सकता है कि बेहार साहब जैसा सरल और सहज व्यक्ति ने तो कभी शहर में आया है और नहीं हम निकल भमिश में कल्भना कर सकते कि ऐसा कोई जिलाद ध्यक्ष हमारे शहर को गोरवान बीत करेगा जिसने हर एक समारों में अपनी उपस्थिती दर्ज कर जिलाद ध्यक्ष के उस महतून पत को उन सारी विसंगतियों से और उन सारे अवरोधों से दूर कर दिया है और जन मानस के बीच लाकर खड़ा कर दिया है और यह सिद्ध कर दिया है कि जिलाद ध्यक्ष भी आपके और हमारे वीच का ही कोई व्यक्ति होता है जो इस समाज का प्रतिनिलित करता है तो पूरे दंब के साथ और पूरे गोड़ों के साथ मैं सोचता हूँ कि आदर्णी चंद्रहास जी बेहार जो अभी बर्तवयन में उत्प सच्चिव सिक्षा मद्दप्रवेश रासन भोठाल में कारेरत हैं जो यहां पर इसके पूर जिलाद्ध्यक्षते यहां से इस्थान कि किकए को न Siya Teja दॉत्वाहस मगर सर जुका के चलता था वहासमा था मगर सर जुका के चलता था पूरा सम्मयन के साथ आदरी बेहार जी अधानी बेहार जी को अधाय दाहिजी कि आभर नहीं कि कि अ हमने शुरएंसिजी चिस है कि ए इस समाहरों के चांद और सूरज श्री मिति गुपाल कोटारे जी और श्री दुरगेश गुपतराजी श्री गुरे राज गुरे जी श्री ठावकर साथ अन भुपस्थित इस जिले के साहित नभ के चमकते सितारे साहित प्यमी साहित के लिए समर्पित अपना जीवन करने वाले भुपत जो इस पावन परव में जो साहित और संस्कृति की देवी सरस्वति के आराधना के दिवा से आज हमारा परवा है ऐसे परव में आज इस जिले की साहित नभ के चमकते दो सितारों को सम्मानित करने के लिए हम उपस्तित हुए हैं और साथ ही अन्य कुछ चमकते सितारों की करताएं सुनने के लिए हम उपस्तित हैं और मुझे इस फास है कि आगे ये स्वासर मिलेगा हमें कि उनकी भी कुछ करताएं कि अन्य जे सम्मकते सितारों यहां उपस्तित हैं उनकी भी करताएं हमें सुनने को मिलेंगी मैं बहुत कुछ कहा गया से दुरके इश्कुप्त राज जी के बारे में इसलिए उनकी को दोढ़ाना नहीं चाह रहा हूं उनकी विविन विधाओं में जो पैट है किर्तिमान है उन्में से एक छोटा सा उदाहन तो मैंने चोटा सा ही है कि जतना वरियत बताए गया है उसकी तुलना में मैंने पढ़ा इसको मुझे परसम मिला उसमें सिद्धिकांज के विताय मैंने पढ़ी है और उससे जो आभासित होता है वो है कि पढ़ने के बार दुर्गेश गुप्त राज दूरु दगा उनने अपने को गुप्त रखने कोशिश की है गुप्त और राज हरंदो छुप नहीं सकते जो चमकने वाले सितारे सूरज को किसी राज की कहने के जुरत ने गुप्त रखने के जुरत ने कोई रखने सकता गो तो वो उनकी चमक पूरे जिले में अब आने के बाद उनके ताप्त हो गई है हमें दूसरी उनके हिर्दय की जो गुप्त और राज वो भी उनका विताओं से प्रदर्शित हो जाता है कि कैसा उनका मन आज की अब यह उस्थाओं से उद्ध्वेलित है और उनका अंतरमन और दिमार उद्ध्वेलित है उससे वे चाह रहे हैं कि एक नीटन का लाह है जो अपने कंपन से कि आस पास भी वो अंतर्मन नें नने अंतरमन सब दिस्थे स्तव में इस्तमाल हिरा है संबत व वूग कश्मिर में पूरे पूरा कश्मिर आतंगवाट के सामने का परह है वही आतंगवाट के सामने पंजजाब और हम उसम थी काप रहा है उपद्रों के सामने भीहार का परहा है प्रकृति के कि सनी दिरिष्टी से प्रकृति की सनी दिरिष्टी से जबलपुर कापा कुछ दिन पहले हैं इसलिए भौतिक दिरिष्टी से तो कहीं कुछ नहीं कापता गलत है मगर इनके कहने के काफ़ पर है कि इन जो कंपन है पूरे हमारे देश में विस्व की बात हम नहीं करें हम इसकाम हमारे राश्ट हमारे देश में जो काप रहे हैं यहां कंपन हो रही है उसकी प्रतिकार में अगे निटन ला में प्रतिक्रिया के एक विप्रित प्रतिक्रिया होती ये जो वहां काप रहे हैं उसकी प्रतिक्रिया में उसके प्रतिकार में क्या हम काप रहे हैं तो वो ही उनका आवान है कि हमारा अंदर्मन कापे हमारे विचार कापे हैं बुद्धी कापे बेवार काप हम जो बेवहरित करें अपने समाज में उस कंपन को देखते हुए उसके इशारे से कापे और उसके प्रभाव से हम कापे और कोशिश करें कि यह समाज में जो अब्याउस्था रूपी कंपन है उसे हम हमारी कंपन से काटे से काटा निकलता है तो उस कंपन को हमारे कंपन से हम उसे समाप्त करें मिठाएं यही मेरा अंदाज है कि इनका अहवान है मित गवल को कड़ारी को जब शाल भेट कर रहा था तो किसम ने कहा कि शाल से वो विशाल मगर ऐसे विभूती को शाल देकर उन्हें विशाल नहीं बनाए जाएगा मेरे राय में ऐसी विभूतियों को शाल भेट कर जो संसा साल भेट कर रही है वह विशाल हो रही है मैं जाने से पहले जो भी मंच की तरफ से खड़े हुए कोईने कोई कविता पढ़ी होने ने मैं थाले कुछ बोलता रहा अभी अभी प्रकाशिक काभिय संग्रा से एक कविता जिसने मिझे प्रवाइब किया है वो मैं पढ़ते जा रहा हूँ आज कलके इमानदार और सज्जन पूरुसों के लिए क्या इस्तिती है सच कलका इसमें जिनने पढ़ा हो तुम इमानदार हो तुम गांदियवादी हो तुम जूट नहीं बोलते तो जाओ तुरंद जाओ समुद्र की लहरें समुद्र की लहरें पहाड की चोटियां और कमरों में लगते पंखे तुम्हारा तुम्हारी प्रतिक्षा कर रहे हैं यह बहुत ही अच्छा लगा मुझे आज की स्थीजी में कि क्या इतना स्केर्स हो गया है और इसलों कहा जाना पड़ जाएगा इतना निराशावाद नहीं होना है उनकी भी दखत थी पहले इमानदार सज्जन्रों जी अभी भी कुछ कम बखत जरू होगी यह आगे भी होगी में हम यह आशावाद रहें आशावादी रहें गुरू गिर्याज गुरुजी अर कुछ गुरुश की बात हुए तो एक पुरानी एक ब्यंद कहिं मने पढ़ा था वो मुझे आदा आगा तो मैं पड़ते जा रहा हूँ गुरु की पुजा पहले भी होती थी, गुरु पूजनी पहले भी थे, गुरु की पुजा आज भी होती है, हम कहते हैं ये महा गुरु है, गुरु घंताल है, पुजा भीना नहीं मानेगा अधरनी बेहर साथ को हम अधर वेक करते हैं, उनका समय लिया, वो प्रफन चरण यही पर समाथ होता है, इसके बाद हमारी कद्ध गोश्टी का कारिकरम है, थोड़े से दिगाम के बाद, भंदराद, बहुत भंदराद